Hello kids, welcome back my YouTube channel. कैसे हो आप सब? Today we are going to learn daily use English word meaning practice. आज हम सीखेंगे सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाले English words. तो चलिए शुरू करते हैं।
हमारा करते हैं।
वर्ड है पैशन। पैशन का हिंदी में मतलब होता है जुनून। पैशन, पैशन का हिंदी में मतलब होता है जुनून। नेक्स्ट है फिल। फिल का हिंदी में मतलब होता है भरना। फिल का हिंदी में मतलब होता है भरना। नेक्स्ट है एडमायर। एडमायर का हिंदी में मतलब होता है प्रशंसा करना या फिर तारीफ करना। एडमायर, एडमायर का हिंदी में मतलब होता है प्रशंसा करना। नेक्स्ट है फ्रिक। फ्रिक का हिंदी में मतलब होता है सनकी या फिर पागल। फ्रिक का हिंदी में मतलब होता है सनकी। नेक्स्ट है स्प्रेड। स्प्रेड का हिंदी में मतलब होता है फैलाना। स्प्रेड का हिंदी में मतलब होता है फैलाना, जैसे ब्रेड पर जैम को स्प्रेड करते हैं। नेक्स्ट है स्टूपिड। स्टूपिड का हिंदी में मतलब होता है बेवकूफ। स्टूपिड का हिंदी में मतलब होता है बेवकूफ। नेक्स्ट है एक्सटेंड। एक्सटेंड का हिंदी में मतलब होता है आगे बढ़ाना। एक्सटेंड का हिंदी में मतलब होता है आगे बढ़ाना। नेक्स्ट है ग्रीडी। ग्रीडी का हिंदी में मतलब होता है लालची। ग्रीडी का हिंदी में मतलब होता है लालची। नेक्स्ट है हार्डली। हार्डली का हिंदी में मतलब होता है मुश्किल से। हार्डली का हिंदी में मतलब होता है मुश्किल से। नेक्स्ट है ऑक्शन। ऑक्शन का हिंदी में मतलब होता है नीलामी। ऑक्शन, ऑक्शन का हिंदी में मतलब होता है नीलामी। नेक्स्ट है वरिड। वरिड का हिंदी में मतलब होता है चिंता करना। वरिड का हिंदी में मतलब होता है चिंता करना। नेक्स्ट है फॉरगेट। फॉरगेट का हिंदी में मतलब होता है भूलना। फॉरगेट का हिंदी में मतलब होता है भूलना। नेक्स्ट है केयरलेस। केयरलेस का हिंदी में मतलब होता है लापरवाह। केयरलेस का हिंदी में मतलब होता है लापरवाह। नेक्स्ट है डिस्प्यूट। डिस्प्यूट का हिंदी में मतलब होता है विवाद। डिस्प्यूट का हिंदी में मतलब होता है विवाद। नेक्स्ट है फेयरवेल। फेयरवेल का हिंदी में मतलब होता है विदाई। फेयरवेल का हिंदी में मतलब होता है विदाई। नेक्स्ट है ट्रेडिशन। ट्रेडिशन का हिंदी में मतलब होता है परंपरा। ट्रेडिशन का हिंदी में मतलब होता है परंपरा। नेक्स्ट है क्राउड। क्राउड का हिंदी में मतलब होता है भीड़। क्राउड का हिंदी में मतलब होता है भीड़।
नेक्स्ट है पोस्टपोन। पोस्टपोन का हिंदी में मतलब होता है टाल देना या फिर आगे बढ़ा देना कोई भी काम के लिए। पोस्टपोन का हिंदी में मतलब होता है टाल देना। नेक्स्ट है एशियंट। एशियंट का हिंदी में मतलब होता है प्राचीन। एशियंट का हिंदी में मतलब होता है प्राचीन। नेक्स्ट है इशू। इशू का हिंदी में मतलब होता है मुद्दा। इशू का हिंदी में मतलब होता है मुद्दा। नेक्स्ट है क्राई। क्राई का हिंदी में मतलब होता है रोना। क्राई का हिंदी में मतलब होता है रोना। नेक्स्ट है थॉट। थॉट का हिंदी में मतलब होता है विचार। थॉट का हिंदी में मतलब होता है विचार। नेक्स्ट है फ्रीडम। फ्रीडम का हिंदी में मतलब होता है आज़ादी। फ्रीडम का हिंदी में मतलब होता है आज़ादी। नेक्स्ट है ब्रिटल। ब्रिटल का हिंदी में मतलब होता है नाजुक। ब्रिटल का हिंदी में मतलब होता है नाजुक। नेक्स्ट है बिलीव। बिलीव का हिंदी में मतलब होता है विश्वास। बिलीव का हिंदी में मतलब होता है विश्वास। नेक्स्ट है सडनली। सडनली का हिंदी में मतलब होता है अचानक। सडनली का हिंदी में मतलब होता है अचानक। नेक्स्ट है शेलफिश। शेलफिश का हिंदी में मतलब होता है मतलबी, खुदगर्ज। शेलफिश का हिंदी में मतलब होता है मतलबी, जो सिर्फ खुद के बारे में सोचते हैं। नेक्स्ट है सिंपल। सिंपल का हिंदी में मतलब होता है साधारण। सिंपल का हिंदी में मतलब होता है साधारण। नेक्स्ट है प्रे। प्रे का हिंदी में मतलब होता है प्रार्थना करना। प्रे का हिंदी में मतलब होता है प्रार्थना करना। नेक्स्ट है नेवर। नेवर का हिंदी में मतलब होता है कभी नहीं। नेवर का हिंदी में मतलब होता है कभी नहीं। नेक्स्ट है आउटसाइड। आउटसाइड का हिंदी में मतलब होता है बाहर। आउटसाइड का हिंदी में मतलब होता है बाहर। नेक्स्ट है डिफ़िकल्ट। डिफ़िकल्ट का हिंदी में मतलब होता है मुश्किल। डिफ़िकल्ट का हिंदी में मतलब होता है मुश्किल। नेक्स्ट है फ्रैंकली। फ्रैंकली का हिंदी में मतलब होता है खुलकर। फ्रैंकली का हिंदी में मतलब होता है खुलकर। नेक्स्ट है ऑलवेज। ऑलवेज का हिंदी में मतलब होता है हमेशा। ऑलवेज का हिंदी में मतलब होता है हमेशा। नेक्स्ट है इंसल्ट। इंसल्ट का हिंदी में मतलब होता है अपमान। इंसल्ट का हिंदी में मतलब होता है अपमान। नेक्स्ट है स्वेट। स्वेट का हिंदी में मतलब होता है पसीना। स्वेट का हिंदी में मतलब होता है पसीना। नेक्स्ट है इम्पैक्ट। इम्पैक्ट का हिंदी में मतलब होता है प्रभाव।
इम्पैक्ट का हिंदी में मतलब होता है प्रभाव। नेक्स्ट है सक्सीड। सक्सीड का हिंदी में मतलब होता है सफल होना। सक्सीड का हिंदी में मतलब होता है सफल होना। नेक्स्ट है फेथफुल। फेथफुल का हिंदी में मतलब होता है वफादार। फेथफुल का हिंदी में मतलब होता है वफादार। नेक्स्ट है सिक। सिक का हिंदी में मतलब होता है बीमार। सिक का हिंदी में मतलब होता है बीमार। नेक्स्ट है ब्रेक। ब्रेक का हिंदी में मतलब होता है तोड़ना। ब्रेक का हिंदी में मतलब होता है तोड़ना। नेक्स्ट है लूज। लूज का हिंदी में मतलब होता है खोना। लूज का हिंदी में मतलब होता है खोना। नेक्स्ट है क्यूरियोसिटी। क्यूरियोसिटी का हिंदी में मतलब होता है उत्सुकता। क्यूरियोसिटी का हिंदी में मतलब होता है उत्सुकता। नेक्स्ट है इंगेज। इंगेज का हिंदी में मतलब होता है व्यस्त रखना। इंगेज का हिंदी में मतलब होता है व्यस्त रखना। नेक्स्ट है मीट। मीट का हिंदी में मतलब होता है मिलना। मीट का हिंदी में मतलब होता है मिलना। नेक्स्ट है वॉश। वॉश का हिंदी में मतलब होता है धोना। वॉश का हिंदी में मतलब होता है धोना। नेक्स्ट है थ्रो। थ्रो का हिंदी में मतलब होता है फेंकना। थ्रो का हिंदी में मतलब होता है फेंकना। नेक्स्ट है फियर। फियर का हिंदी में मतलब होता है डर। फियर का हिंदी में मतलब होता है डर। नेक्स्ट है रिंग। रिंग का हिंदी में मतलब होता है बजाना। रिंग का हिंदी में मतलब होता है बजाना। नेक्स्ट है मर्सी। मर्सी का हिंदी में मतलब है दया। मर्सी का हिंदी में मतलब होता है दया। नेक्स्ट है ड्राई। ड्राई का हिंदी में मतलब होता है सुखाना। ड्राई का हिंदी में मतलब होता है सुखाना।